एक प्रोफेसर ने अपने हाथ में पानी से भरा हुआ एक ग्लास पकड़ते हुए अपनी क्लाश शुरू की उन्होंने उसे उपर उठा कर सबी स्टूडेंट्स को दिखाया और पूछा आपके हिसाब से ग्लास का वजन कितना होगा पचास ग्राम, सौ ग्राम, एक सुपच्चिस ग्राम छात्रों ने उत्तर दिया जब तक मैं इसका वजन ना कर लूँ मुझे इसका सही वजन नहीं बता सकता कोई भी प्रोफेसर ने कहा, अच्छा ये बताओ, अगर मैं इसे इसी तरीके से एक घंटे तक उठाए रहूं तो क्या होगा प्रोफेसर ने पूछा, आपका हाथ दर्द होने लगेगा एक छात्र ने कहा, तुम सही हो, अच्छा अगर मैं इसे इसी तरीके से पूरे दिन उठाय रखूँ, तो क्या होगा? आपका हाथ सुन हो सकता है, आपके मसल्स में भारी तनाव आ सकता है, लकवा भी मार सकता है, और पका आपको हॉस्पिटल जाना पड़ सकता है, किसी छात्र ने कहा, और भागी सब आस पड़े, बहुत अच्छा, पर क्या इस दोरान ग्लास का वजन बदला? प्रोफेसर ने पूछा, उतर आया, नहीं बदला, तब भला हाथ में दर्द और मास्टेश्यों में तनाव क्यों आया? प्रोफेसर ने पूछा, स्टूडेंट्स अचरज में पड़ गए, फिर प्रोफेसर ने अपनी बात जारी रखी, तो दोस्तों ये बताओ, कि अब दर से निजात पा कुछ इसी तरीके से होती है, इन्हें कुछ देर तक अपने दिमाख में रखिये, और लगेगा कि सब कुछ ठीक है, उनके बारे में जादा देर तक सोची और आपको पीड़ा होने लगेगी, और इन्हें और भी देर तक अपने दिमाख में रखिये, और ये आपको करने लगेंगी और आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे दोस्ति अपने जीवन में आने वाली चुनौतियां और समस्याओं के बारे में सोचना जरूरी है पर उससे भी जादा जरूरी है दिन के अंत में सोने जाने से पहले उन्हें नीचे रखना इस तरह से आप स्ट्रेस्ट नहीं रहेंगे आप हर रोज मजबूती और काज़गी के साथ उठेंगे और सामने आने वाली किसी भी चुनौतियों का सामना कर सकेंगे भनवाद दोस्ति